श्रावण के महीने में भगवान शिव के पूजन में उनके प्रिय फल, फूल और पत्ते अर्पित करना चाहिए। वैसे तो भगवान शिव को आप एक लोटे जल से भी प्रसन्न कर सकते हैं, लेकिन उनकी विशेष कृपा पाने के लिए उन्हें आप इन फलों को अर्पित कर सकते हैं। शिव पुराण के अनुसार सावन के महीने में शिवलिंग पर धतूरे का फल, फूल और पत्ते चढ़ाने से दुखों से छुटकारा मिलता है और संतान सुख की प्राप्ति होती है। रुद्राक्ष फल नहीं बल्कि फल की एक गुठली है जो भगवान शिव को बहुत पसंद है। बहुत से लोग भगवान शिव भोलेनाथ की विशेष कृपा पाने के लिए इस रुद्राक्ष को माला, ब्रेसलेट और लॉकेट की तरह पहनते हैं। भगवान शिव को बेलपत्र के अलावा बेल फल भी बेहद प्रिय है। आप इसे शिवलिंग पर चढ़ाने के साथ साथ इसके फल को सुखाकर हवन सामग्री में मिलाकर भी अर्पित कर सकते हैं। बद्री बेर हर जगह उपलब्ध नहीं होता। आमतौर पर यह बद्रीनाथ धाम में पाया जाता है। यह बद्री बेर का फल भगवान भोलेनाथ को बहुत प्रिय है। यदि आपके पास यह फल उपलब्ध है तो यह जरूर चढ़ाएं। भगवान शिव को आंकड़े का फल भी बेहद प्रिय है। वैसे तो लोग आंकड़े के फूल और पत्ते को शिवलिंग में अर्पित करते हैं। ऐसे में गर्मियों के मौसम में उपलब्ध आंकड़े के फल को भी शिव जी को चढ़ाएं। भगवान शिव को आप उनके इन प्रिय फलों के अलावा मौसमी फल जैसे बेर, आम, केला, निम्बोली और सेब जैसे फल चढ़ा सकते हैं। ध्यान रखें कि भगवान शिव को नारियल का फल न चढ़ाएं। नारियल के फल के अलावा आप इसके पानी को शिवलिंग पर चढ़ा सकते हैं। ओम नमः शिवाय। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you everyone.